आज जी असलाम लेकुम आज मैं आपको चावल की रोटी बनाना सिखा गई हूँ ठीक है ये है चावल का पोर्डर ठीक है डाइस पोर्डर जिसको जो कहते हैं ये चावल का पोर्डर बाहर मुल्कों में तो बहुत एजी अवेलेबल है पाकिस्तान में हर जगा मिल जाता है यह पीजनार है मैं आप मेंत तो हैं फोड़ गहंटा इसको मैंने एक घ्छेंटा की अदर नीम गरम पानी से मिंक्स आपने गफ़ा है यह जैसे हम पकोडों का बनातीं है मेजा लेकिं उसे थोड़ाइसा ही निरम ही काओ फदी एक अग्स चीनी जो है ना वो वन टेबल स्पूल डानी है नीम गरम पानी से अपने इसको मिक्स करना है और एक घंटे के लिए अपने रख देना एक घंटा बहुत ज़रूरी है क्योंको इसमें ये बहुत अच्छा मेल्ट हो जाता है ठीक है और ये इजी बहुत है आप जैसे पूरी है मुझा बनाते हैं तो आप इसको अपना की तरह सब बनाना है ये देखें ये मैंने इस व्राइपन में इसको थोड़ा सा उल्ल डाल है और मैंने इसको इस तरह करती या आप चाहें किसी भी चीज से कर सकती हैं कै आप पता लगे कि आपने सिर्फ साइज ये बनाना है और इसके साथ आपने देखना है कि आपकी यह पूरी जितना साइज हो जे अगर आप इस बड़े तवे हैं स्ट्रेट हैं तो उसमें भी आप बना सकते हैं तो वह भी बनता है तेकिन यह मैंने आपको बताया है और आपने इसको छेड़ना नहीं जब तक आपको कंफर्मना हो जे अगयर को नहीं बड़ाय ऑफना है कि अगया है जैसे आपने नीचे से इस तरह तरह देखना क्यें अन। आप इसको पुलटना क्या आप्यार जिया खालों कि ऊइसके अँदर कुछ आट न पी चीजसह करें और bị अ्ज़ानिपकी देखना हम ड़ीच्ञ अगर आपको चेक तो आप इसको थोड़ी देख लिए छोड़ देख लिए खुद त्यार होगी और यह लीकवट की तरह आपने बनानी है जो लेडिस खासकर पहले भी मैंने आपको बताईए के जो मतलब बेलन से रोटी से तो यह लीकवट एजी है आप कैम्पिंग में भी बना सकते हैं और घ यह मस्कानी है यह देखें आपकी बहुत एजी है चावलों की रोटी है और अगर आप यह देखें बिलकुर यह नरम खस्ता बनी है और जैसे कि आप बेलन नहीं इस्तमाल कर सकते तो आपके लिए यह लीकवट साब बनाएं जैसे मैंने मकई की रोटी आपको पुटाईट सेम यह वह प्रोसीजर है इसके आप इन्डियए पुछी आपने डालना थोड़ा से छीनी तोड़ा सा नमक डालना है साथ आप यह चने बनाएं साथ आप यह लबाँ बनाएएं और आप यह क्योंके बहुत थी अच्छी ह Görat पर जागों की रोटी है आपके हेल्थ के लिए मुझे दें, किसी भी लेडिस को दें लेकिन आप ये याद रखें कि ये वो ही लोग करेंगे जो गल्द होंगे गल्द से मुराद ये नि कि मैंने मिस्स खान को एक बहुत हार पेना के उपर चड़ा दिया आप उनकी बात को सुनें समझें वो क्या है क्या रही है देखें रोटी हर दोर में शोहरो बापो भाईो हर एको तवे की गरम रोटी चाहिए होती है हाँ आपस में एसास प्यार है कि आप एक दुसरे एक सा कंप्रमाइस करके किस तरह चलते हैं कुछ लेडिस हैं और उन्होंने बलकि ये भी वाज़ा कर दिया था कि मैं वर्किंग लेडिस को नहीं कहरी जो घर में अलरडी हैं जो फारी हैं और ना के पूरा कुन्बा वो संभा लें देखें ना ये सब हैं कंप्रमाइस के रिष्टे ये तो रिष्टे हैं ये अज़स्ट्मेंट के ये तो रिष्टे ऐसे हैं ही निया कि आप एक साइट पे होके चलें कि जी हजबन पे फार्ज है अगर आप इसलाम पे आएं तो इसलाम पे और भी बहुत ज़्यादा बात है आदमी के लिए भी और अरत के लिए अगर आप कंपरोमाई से चलें तो बहुत असान में लिए दूसरा ये है कि अगर अपने जनाबे साइदा को देखें हज़र खतीचा और हज़र ताइशा आश्या इनको देखके क्या दिल करता है कि हम पनी जिन्दगी को चेंज कर लें और अल्लामिया से कहें कि आप अपने जो आपने हपूग लिकें वो चेंज कर दें कुरान शीफ से कहें वो लफजों से बदल दें ऐसा कभी ही कुछ नहीं हो सकता और ये किसी के कहने से ना तो जल्म रुकते हैं और ना ही जल्म पे कुछ होता है अब उनको जो गाली हैं जो कुछ करें क्या आप खुद अपने सोचें क्या ये सही बात है कि एक लेडिज उटके अगर आप से कह रही है आप अपना मुँ बंद रखें आप अपने घर वाक्य जिन पर जल्म हो रहा है जो कि नहीं होते हैं याद राखें ये मकाफाते हैं अमल है चाहे मैं हूँ चाहे कोई भी हो जिसके साथ जल्म होगा उसकी ओवाज निकलती है और वो ओवाज जाती है रब तक जब रब तक जाती है तो उसने फैसले करने हैं आप अपने घर को बस देखें आप अपने रिष्टों को देखें कि आप अगर हजबंड का समझ दी है खाली हजबंड से मेरा वास्ता है तो हजबंड के लिए रोटी बना रही है अगर आपकी सास आपका सुसर बैट है तो क्या आप उनके लिए नहीं बनाएंगी कोई देवर बैट है कोई नंद है या आटोमेटिकली वो लड़की करेगी जो के अच्छे देखें याद रखें आज जो लड़के पसंद भी का रहे हैं वो टॉल और यह हो तो उनके साथ हो भी क्या रहा है लेकिन मैं सिर्फ आप से यह कहूंगी आप सिर्फ अपने को देखें अपने घर को देखें ना दूसरी ओरतों को देखें ना दूसरों के पीछे जाएं अपना घर बनाएं अपनी हदीसें पड़ें अपने प्यारे रब की बातों पे चलें तो आप अपने घर को जन्नत बना सकती है वोई husband आपको बुरा लगगा अच्छा लगए न लगजागा वोई बीवी आपको बुरी लगए अच्छी लेकिन अपनी चाहे वो आदमी हो चाहे मार दो दोनों एक दूसरे की इज़र रिस्पेक्ट करें यही जिन्दगी है और एक दूसरे का साथ मत छोड़ें चाहे एज का कोई भी हिस्सा हो जाए अब आप देख लें नहीं नहीं शादी होती है पता लगता है डैवास होगी इदर कितना खर्चे होते हैं दोनों फैमिलीज के लेकिन आप लोग पलीज आपस में इतफाक प्यार रखें इज़र दें दोनों फैमिलीज एक दूसरे को इज़र दें क्योंकि सिर्फ इज़र की कमी आज दोर में और किसी चीज़ की नहीं दोलत हरे के घर में हर समान हर घर में लेकिन अगर रिस्पेक्ट है तो रिस्पेक्ट की कमी है आप आपस में सास है बहुत से प्यार करें बहुत सास ही तो अज़लों से उता रहा है आप इस बैस में पढ़ेंगे कभी ना सास जीतेगी ना बहु जीतेगी जीत तो उसकी होगी जो नर्मी से एक दूसरे को रеспेक्ट देंगे और ये रिश्टे सब रеспेक्ट महबद के जो अच्छी है जो अल्ला ताला पर भरोसा रखती है वो आप यकीन करें ऐसी ऐसे कुरबानेह देती है कि उनको देखके दिल करता अपना रस्ताब बदल दें गर मैं अगाल तो मेरा दिल करता है मैं उनको देख के सही हो जो तो गुर्बाणी देने मे celा 75% हैं इसलिए ओर्टें बहुत कुर्बाणी हैं बहुत अच्छी हैं और आप इसको जो भी है मतलब घरेलू जो आपके जग रहे वगारा ये वो इनको खत्म करें अपने घर में बरकर डालें रहमत करें बड़ों से प्यार करें और देखें हमारी हदीसें खुलें बड़ों से भी प्यार रिस्पेक्ट करें छोटों से भी करें अगर आप समझें कि छोटे की कोई इज़त वैलियो नहीं है कुछ नहीं हैं तो ये गलत फहमी होती है इनसान की हर एकी जिज़त है चार साल का बच्चा है आप उससे भी प्यार करेंगे वो भी आपके बस खीचा चलाएगा तो आप दौाओं में याद रखिएगा और ज़रूर ट्राइ कीजेगा और घर में कोशिश करें हर चीज़ बनाएं साफ ओ हल्वा भी जो है बगएर ओयल के बनाया हुआ है इसमें कोई ओयल नहीं है तो यूभी मैं आपको बताऊंगी कि बगएर ओयल के बहुत बेहतरी हल्वा तयार होता है दौाओं में याद रखिएगा अस्सलाम अलेकूं वा रहमतुल्लाही बगरा गातु करेंदों